हेलो गाइस, wealth express में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके लिए चार Breakout stocks लेके आया हूँ, जिसको आप स्विंग ट्रेडिंग stock भी बोल सकते हो। तो अगर वो लेवल के आसपास कल मिलते हैं तो वो stock में अच्छी रैली आ सकती है। तो गाइस, डिस्क्रिप्शन में जाके आपको Telegram चैनल ज्वाइन करके रखना है। उससे क्या होगा कि लाइव मार्केट में जो भी अपडेट होगी आपको सबसे पहले यहाँ पे मिलती रहेगी। तो Telegram चैनल डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। और गाइज, अगर किसी को जो 20 तारीख को अपना मोमेंटम स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रेटजी का वेबिनार है, अगर आपको ऑप्ट इन करना है तो 25% ऑफ अभी चल रहा है। आपको यहाँ पे पेमेंट लिंक भी मिल जाएंगी Telegram में, वहाँ जाके आप ऑप्ट इन कर सकते हो। इसमें आप अगर आप समझो कि स्विंग ट्रेडर हो तो भी आपको फ़ायदा हो सकता है, पोजिशनल ट्रेडर हो, आपके पास टाइम नहीं है, आप जॉब करते हो तो एक से तीन महीने अच्छे अच्छे stock लेके बैठे रहोगे तो भी अच्छा रिटर्न बन सकता है। intraday ट्रेडर हो तो भी बन सकता है। अगर आप stock ऑप्शन में ट्रेडिंग करते हो तो वहाँ पे भी आप बहुत अच्छे लेवल पे आपको stock आइडेंटिफाई कर सकते हो, यानी कि सही बॉटम कैसे पकड़ते हैं। तो ये सब आपको वो भी मोमेंटम स्विंग स्ट्रेटजी है, यानी कि कोई भी मोमेंटम stock होगा उसमें अपने बाय एंड डिप ढूंढने का ट्राई करेंगे। तो बहुत बढ़िया स्ट्रेटजी है, वो भी नॉमिनल चार्ज में। तो आपको अगर ऑप्टिंग करना है तो यहाँ पे लिंक दिया है, वहाँ जाके आप ऑप्टिंग कर सकते हो। अभी अपने चलेंगे चार stock जो कल अच्छी रैली दिखा सकते हैं। तो उसमें पहले stock का नाम रहेगा HINDPETRO। तो गाइज, कल अपने लाइव सेशन में क्लियर कट बोला था कि निफ्टी में यहाँ पे बाउंस बैक आने के <clears throat> रीज़न कौन से कौन से हो सकते हैं। तो उसमें पहला था अपना जो पुट कॉल रेशियो के हिसाब से बोला था कि 24,700 के आसपास अच्छे खासे पुट राइटर खड़े तो वहाँ से बाउंस बैक आ सकता है। उसके बाद अपना निफ्टी सपोर्ट लेवल के आसपास है। तो कल लाइव सेशन में सब कुछ डिस्कशन किया हुआ ही था और आज मार्केट में देखोगे तो तगड़ा वाला रिवर्सल भी आया हुआ है। तो अभी आपको ऐसे अभी फॉलोअप बाइंग भी आना ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आज मार्केट ऊपर चला गया तो कल भी ऊपर जाएगा, लेकिन फॉलोअप बाइंग आना ज़रूरी है। इसीलिए अपने ऐसे stock लेते हैं जो कॉल एक्टिव का वेट करेंगे। अगर कल समझो कि मार्केट नीचे भी खुलता है तो अपना कॉल में भी एक्टिव ना भी हो सके, तो वो आपको ध्यान में रखना है। तो HINDPETRO पहला stock रहेगा जो डेली चार्ट के ऊपर अपने एनालिसिस करेंगे। तो यहाँ पे मैं चार्ट थोड़ा छोटा किया है, फिर आपको चार्ट को थोड़ा जूम करके बताता हूँ। ये क्लियर कट आपको क्या दिख रहा है, सप्लाई जोन दिख रहा है। यहाँ पे आप देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है और यहाँ पे भी stock ने क्या किया है, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया और यहाँ से भी रिवर्सल आया है। कहाँ से रिवर्सल आया, एग्जैक्ट stock डिमांड जोन के आसपास से रिवर्सल आया। तो गाइज आपको याद होगा सप्लाई डिमांड सेटअप बहुत अच्छे से काम करते हैं। कल भी क्लियर कट बोला था, जो एक अपना वेल्सपन लिविंग था 158 के आसपास था। क्लियर कट बोला था कि 160 के <clears throat> ऊपर ही क्लोजिंग आएगा। तो यहाँ पे देखोगे तो stock ने अच्छा बाउंस बैक किया। उसके बाद आपको एक stock याद होगा BEL, जो अपना stock of the October month बोल सकते हो, 292 के आसपास बाय बोला था विद स्टॉप लॉस ऑफ 265 का डेली क्लोज के हिसाब से। तो stock ने लो कहाँ पे मारा था, यहाँ पे देखोगे तो 265 के आसपास लो मारा था, लेकिन क्लोज नहीं दिया था। और यहाँ पे देखो stock अभी 281 के आसपास चल रहा है।
तो ये सही लेवल पे अगर आप स्टॉप लॉस लगाओगे तो आपको ट्रिगर होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। कल अपने एक stock और भी बात किया था हुड को, तो वो भी देखो बहुत अच्छा रिवर्सल आया हुआ है। तो सही लेवल पे अगर आपका स्टॉप लॉस होगा तो ट्रिगर होने के कोई होता नहीं है और वहाँ से stock रिवर्सल आ जाते हैं। तो HINDPETRO में अभी आपको करना क्या है, चार्ट में थोड़ा बड़ा करके आपको समझाता हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो अभी आपको यहाँ पे देखोगे तो क्लियर कट है डिमांड जोन भी ही और stock का यहाँ पे ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट आ रहा है। तो इसके हाई के ऊपर अपने रिवर्सल फॉलोअप बाइंग आना जरूरी है, उसके बाद अपना कॉल एक्टिव होगा, यहाँ पे अपने स्टॉप लॉस लगाएंगे। तो stock अभी 390 के आसपास है, तो अभी आपको कुछ नहीं करना, 396 के ऊपर जाता है तभी बाय करेंगे with stop loss of 381। अभी आप बोलोगे कि इतना बड़ा स्टॉप लॉस क्यों आ रहा है, तो आपको पता होगा पिछले 2-4 दिन से मार्केट क्या कर रहा है, वॉलेटाइल मार्केट है, तो कोई भी stock का <coughs> हाई और लो देखोगे तो बड़े बड़े ही आ रहे हैं, तो इसमें अपने कुछ नहीं कर पाएंगे। 430 के टारगेट आ सकते हैं, लेकिन अगर आपका कॉल पहले एक्टिव हुआ तो इसमें टाइम आपको थोड़ा सा देना पड़ेगा, क्योंकि अभी मार्केट इतना वीक हो चुका है तो थोड़ा टाइम लगता है रिकवर होने, तो 1 वीक लग सकता है। 430 का लेवल आराम से stock दिखा सकता है। दूसरे stock का नाम रहेगा हिंदाल्को। हिंदाल्को में आपको क्लियर कट कौन सा पैटर्न दिख रहा है, सप्लाई डिमांड सेटअप दिख रहा है। डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे, stock का यहाँ पे रिजेक्शन दिख रहा है, यहाँ पे भी रिजेक्शन, यहाँ पे भी रिजेक्शन, और उसके बाद इसको आप Breakout कैंडल बोलोगे। उसके बाद रिटेस्ट किया, फिर से stock ऊपर गया, फिर से यहाँ पे रिटेस्ट किया और यहाँ पे देखोगे तो आपको स्पिनिंग टॉप जैसा भी दिख रहा है, तो यहाँ से बाउंस बैक आने के बहुत हाई चांस है और ये आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। अभी आपको करना क्या है, 721 के आसपास stock क्लोज है, तो 733 के ऊपर जाता है तब अपने बाय करेंगे। 707 का आपका स्टॉप लॉस है, अपसाइड में 760 के लेवल 1 वीक में stock दिखा सकता है। stock का नाम है हिंदाल्को। तो गाइज आज के वीडियो में मैं आपको stock ऑफ द क्वार्टरली भी बोलूंगा, जो आने वाले 1 से 3 महीने आप लेके बैठे हो गए, जैसे कि अपने BEL तो दिया था, लेकिन आज एक और stock है उसकी भी बात करेंगे। तो वीडियो आप पूरा देखना ताकि आपको समझ में आए वो कौन सा stock है। अभी अपना तीसरा stock है जिसका नाम है ल्यूपिन, जिसमें क्लियर कट यहाँ पे आपको दिखोगे तो डेली चार्ट के ऊपर ल्यूपिन stock का नाम है। यहाँ पे देखोगे तो stock का ये सप्लाई जोन था, इसको आप Breakout कैंडल बोल सकते हो, इसको आप रिटेस्ट कैंडल बोल सकते हो, इसको भी आप रिटेस्ट कैंडल बोल सकते हो। लेकिन अपर यहाँ से देखोगे तो ये ट्रेंड लाइन भी आ रही है, तो इसका हाई ब्रेक होना बहुत ज़रूरी है। जैसे ही हाई ब्रेक होगा तो बहुत बड़ी बड़ी कैंडल stock बना के ऊपर जा सकता है। यहाँ पे अपने करीब स्टॉप लॉस लगाएंगे। क्लियर हो गया। तो stock का अभी क्लोजिंग 1216 के आसपास है, तो अभी आपको कुछ नहीं करना। बाई सॉरी बारह सौ नहीं बाईस सौ, बाईस सौ चालीस के ऊपर जाता है तो पोजीशन बनाएंगे। 2135 का स्टॉप लॉस लगाना है, 2500 के टारगेट, लेकिन थोड़ा सा आपको एक महीना होल्ड करके रखोगे तो आपको ये टारगेट आने को देख सकते हैं। 2500 और उसके भी ऊपर आ सकते हैं, लेकिन एक महीने का आपका टाइम पीरियड होना चाहिए, पेशेंस लेवल होना चाहिए। तो ये अपना कौन सा stock हो गया, तीसरा stock हो गया जिसमें कंडीशनल बाइंग करनी है ल्यूपिन में। और अभी चौथा और आखिरी stock है जो अपने Telegram और Twitter पे भी बताया हुआ stock है। stock का नाम है TI, बहुत बढ़िया पीक है। इसको मैं पर्सनली यहाँ पे 240 के लेवल से होल्ड करता हूँ। तो यहाँ पे देखोगे तो ये आपका क्या हो गया, 305 का है तो 306 के ऊपर stock में अच्छी रैली आएगी। ये आपका क्या हो गया, सपोर्ट एरिया हो गया। तो अभी आपको क्लियर कट क्या दिख रहा है, वीकली चार्ट के ऊपर अपने एनालिसिस कर रहे हैं तो वीकली चार्ट में सप्लाई डिमांड बहुत अच्छे से काम करता है। इसको आप Breakout कैंडल मानोगे, इसको आप रिटेस्ट कैंडल, और यहाँ से बाउंस बैक आना बहुत ज़रूरी है। तो ये आपका स्पिनिंग टॉप का हाई क्रॉस करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे अपने स्टॉप लॉस लगाएंगे। वॉल्यूम इंडिकेट कर रहा है कि stock आराम से आपको यहाँ से साढ़े चार सौ के लेवल भी आने वाले तीन महीने में stock दिखा सकता है। अभी stock 303 के आसपास है तो अभी कुछ नहीं करना, कंडीशनल बाइंग है। Twitter और Telegram जो लोग ज्वाइन करके रखे हैं उनको पता होगा, कल वहाँ पे अपने ट्रेड ऑलरेडी दिया हुआ है। यहाँ पे देखोगे तो ये रहा, देखो TI कहाँ पे 307 के ऊपर आपको दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपको पूरा सेटअप मिल जाएगा। और कंपनी को बाय करने का रीज़न भी क्या है कि कंपनी ने एक प्रोडक्ट लॉन्च किया है, तो ये सब आपको यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो गाइज मैंने आपको टोटल कितने stock बताए, चार stock बताए। HindPETRO में कंडीशनल बाइंग करना है, हिंदाल्को में भी कंडीशनल बाइंग है, ल्यूपिन में भी कंडीशनल बाइंग है और TI में भी कंडीशनल बाइंग है। अभी भी कॉल एक्टिव नहीं हुआ। चारों stock अच्छे हैं, डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करना है और कुछ भी डाउट हो तो क्या करना है, कमेंट करके पूछना है, आंसर देने का ट्राई करूंगा। गाइज वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you very much, bye bye, take care. कल मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।